Hello learners, welcome to Study with Arpit. आज की ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस वीडियो में आप लोग Scientific Instruments के यूजेस के बारे में सीखेंगे। इंस्ट्रूमेंट के यूजेस से रिलेटेड अक्सर क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको जनरल नॉलेज से रिलेटेड क्वेश्चंस एंड आंसर्स देखने को मिलते रहते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। और इंपॉर्टेंट वीडियोस देखने के लिए आप चैनल पर क्रिएटेड प्लेलिस्ट को जाकर चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है एक्सीलरोमीटर। एक्सीलरोमीटर का यूज़ क्या है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा it is a device use to measure the rate of growth of a vehicle's speed. जो व्हीकल की स्पीड होती है उसको मेजर करने के लिए एक्सीलरोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर का क्या यूज़ है? तो उसका करेक्ट आंसर है wind power and speed gauge. जो विंड की स्पीड होती है और पावर होती है उसको मेजर करने के लिए एनीमोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, वायु की शक्ति और गति मापने का यंत्र। नेक्स्ट है कैलिपर्स। कैलिपर्स का क्या यूज़ है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा it is a device which is use to measure the inside and outside diameter of a cylindrical object. जो सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनकी इनसाइड और आउटसाइड यानी कि अंदर और बाहर वाली जो डायमीटर होती है उसको मेजर करने के लिए कैलिपर्स का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, इनसाइड एंड आउटसाइड डायमीटर को मेजर करने के लिए कैलिपर्स इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोलोमीटर। बोलोमीटर का क्या यूज़ है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा थर्मल रेडिएशन गेज। जो थर्मल रेडिएशन होते हैं उनको मेजर करने के लिए बोलोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। Bolometer is use to measure the thermal radiation. ऊष्मीय विमीकरण को मापने के लिए बोलोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है बाइनोकुलर्स। बाइनोकुलर्स का क्या इस्तेमाल है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा मैग्नीफायर की तरह काम करता है, जो कि दूर रखे ऑब्जेक्ट मैग्नीफाई करके दिखाता है। कोई भी ऑब्जेक्ट जो दूर रखा है उसको पास दिखाने वाला यंत्र है, इसको हम लोग बाइनोकुलर्स कहते हैं। नेक्स्ट है बैरोमीटर। बैरोमीटर का क्या यूज है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा to measure the atmospheric pressure. Atmospheric pressure को मापने के लिए बैरोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, वायुमंडलीय दाब मापने वाला यंत्र, यानी कि barometer is use to measure the atmospheric pressure. Next है बैरोग्राफ। बैरोग्राफ का क्या यूज है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा to represent the graph of change in the air pressure. Air pressure में आए हुए चेंज को ग्राफ पर रिप्रेजेंट करने के लिए बैरोग्राफ का इस्तेमाल किया जाता है। वायुमंडलीय दाब में होने वाले परिवर्तन का ग्राफ अंकित करने वाला यंत्र। नेक्स्ट है एवोमीटर। एवोमीटर का क्या यूज है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा रेडियो फॉल्ट डिटेक्शन device. जो रेडियो के अंदर जो फॉल्ट आते हैं उनको डिटेक्ट करने के लिए एवोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि रेडियो में उत्पन्न दोष का पता लगाने का यंत्र। नेक्स्ट है ऑरियोस्कोप। ऑरियोस्कोप का क्या यूज है? तो इसका आंसर होगा to inspect the internal part of the ear. जो कान के अंदर का इंटरनल पार्ट होता है, जो internal part of the ear है, कान के अंदर का जो भाग है उसको इंस्पेक्ट यानी कि उसके अंदर, उसके अंदर निरीक्षण करने के लिए एरिस्कोप का यूज किया जाता है डॉक्टर्स द्वारा। डॉक्टर्स इसका इस्तेमाल करते हैं to inspect the internal part of the ear, कान के आंतरिक भाग को निरीक्षण करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ये इंस्ट्रूमेंट।
नेक्स्ट है अमीटर। अमीटर का क्या यूज है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा it is a instrument use to measure the current. Current को मापने के लिए यानी कि विद्युत धारा को मापने के लिए अमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है एल्टीमीटर। एल्टीमीटर का क्या यूज है? तो इसका आंसर होगा it is a instrument use to measure the height of aircraft. जो एयरक्राफ्ट्स होते हैं उनकी हाइट को मेजर करने के लिए एल्टीमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। विमानों की ऊंचाई मापने हेतु प्रयुक्त यंत्र। एयरक्राफ्ट्स होते हैं उनकी हाइट को मेजर, उनकी ऊंचाई को मेजर करने के लिए एल्टीमीटर का यूज किया जाता है। नेक्स्ट है एरोमीटर। एरोमीटर का क्या यूज है? तो उसका करेक्ट आंसर होगा instrument used for measuring the mass and density of air and gas. Air की और गैसेस की डेंसिटी को मेजर करने के लिए एरोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, वायु तथा गैसों के भार तथा घनत्व मापने का यंत्र। नेक्स्ट है ऑडियोफोन। ऑडियोफोन का क्या यूज है? तो ये एक ईयर इंस्ट्रूमेंट है जो कि सुनने में सहायता के लिए कान में लगाए जाने वाला उपकरण है। जो लोग सुन नहीं पाते हैं उनको ऑडियोफोन नाम का एक device यानी कि ये ऑडियोफोन नाम का एक इंस्ट्रूमेंट दिया जाता है जिसकी मदद से लोग सुन सकते हैं। तो सुनने में सहायता के लिए कान में लगाए जाने वाला उपकरण। नेक्स्ट है ऑडियोमीटर। ऑडियोमीटर क्या होता है? तो it is a instrument use to measure the intensity of sound. Sound की तीव्रता यानी कि इंटेंसिटी को मेजर करने के लिए ऑडियोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। ध्वनि की तीव्रता मापने हेतु प्रयुक्त यंत्र। नेक्स्ट है एक्टिनोमीटर। एक्टिनोमीटर का क्या यूज है? तो उसका आंसर है an instrument use for measuring the intensity and radiation, specially ultraviolet radiation. जो सूर्य की किरणें होती हैं उनकी तीव्रता यानी कि इंटेंसिटी को मेजर करने के लिए एक्टिनोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। Actinometer is use to measure the intensity of sun rays. जो सूर्य की किरणें होती हैं उनको इंटेंसिटी यानी कि तीव्रता को मेजर करने के लिए एक्टिनोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है एक्यूमुलेटर। एक्यूमुलेटर का क्या यूज है? तो उसका आंसर होगा it is an electrical energy storage device. जो विद्युत ऊर्जा होती है उसको स्टोरेज करने के लिए, उसको स्टोर करने के लिए एक्यूमुलेटर का इस्तेमाल किया जाता है। तो विद्युत ऊर्जा को संचित करने का यंत्र है। ठीक है, thank you for watching the video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो उसको लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you.